Hi guys, good morning. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ssc यानी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के बारे में। तो बेसिकली यह वीडियो उन छात्रों या उन स्टूडेंटों के लिए है जो या तो अभी-अभी टेन, ट्वेल्व या ग्रेजुएशन पास किए हैं और जनरल कंपटीशन का तैयारी करना चाहते हैं, खास करके जनरल कंपटीशन के अंतर्गत ssc का तैयारी करना चाहते हैं या तो ssc के बारे में जानना चाहते हैं। तो स्पेशली उन्हीं छात्रों के लिए ये वीडियो है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उन सारे नए छात्रों के पास जो इस ssc का तैयारी करना चाहते हैं उनके पास ये वीडियो पहुंच पाए और वे ssc के बारे में पूरी जानकारी ले पाएँ। क्योंकि हम इस वीडियो में पूरी ssc के बारे में पूरी जानकारी देंगे कि कौन सा पोस्ट ssc के लिए आता है, कौन सा पोस्ट किस किस क्वालिफिकेशन के लिए होता है, कौन सा फॉर्म हम कब भर सकते हैं, ये सारे जन, सारे जानकारी हम अभी इसी वीडियो में आगे लेंगे। तो आइए देखते हैं ssc के बारे में। तो ssc यानी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, ssc का पूरा नाम है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन और हिंदी में कर्मचारी चयन आयोग के नाम से इसे जाना जाता है। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी ssc केंद्र सरकार के अधीन कार्यरत है, अर्थात सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर, सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर अंतर्गत आता है ssc. और यह भारत सरकार के विभिन्न मंत्रालयों और विभागों के विभिन्न पदों के लिए ग्रुप बी और ग्रुप सी के कर्मचारियों की भर्ती करता है। अर्थात ssc की बात करें तो ssc जो अभी हम लोग देख रहे हैं, ssc केंद्र सरकार के अंतर्गत काम करता है और इसमें ग्रुप बी और ग्रुप सी के पोस्ट के लिए हम अप्लाई करते हैं। जैसे कि एमटीएस हो गया, सी एच एस एल हो गया, जी डी हो गया, सी पी ओ हो गया, ये सारे पोस्ट के नाम हैं ssc के अंतर्गत जो भी पोस्ट आते हैं। और इन्हीं पोस्ट के थ्रू हम अलग-अलग डिपार्टमेंट में, अलग-अलग विभाग में जाकर कार्य करते हैं। जैसे कि external affair, ministry of home affair हो गया, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर हो गया, सचिवालय हो गया, रेलवे हो गया, एम ई एस हो गया, ओ एफ बी हो गया, सी क्यू ए हो गया, क्यू ए हो गया, या तो फिर मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग हो गया, मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल्स हो गया, ministry of information and broadcasting हो गया, ministry of justice and empowerment हो गया। इन सारे विभाग, इन सारे डिपार्टमेंट्स में हम इसी ssc के थ्रू इन सारे विभाग के ग्रुप बी और ग्रुप सी के पोस्ट के पोस्ट पे हम लोग जा सकते हैं। और वे सारे पोस्ट यही है, एम टी एस हो गया, सी एच एस एल हो गया, जी डी हो गया, सी पी ओ हो गया, या तो सी जी एल हो गया, या तो इसके अंतर्गत स्टेनो का आता है, स्टेनोग्राफर जो स्टेनो कर रहे हैं उनके लिए भी ssc पोस्ट निकालता है। और यह ssc प्रत्येक साल नियमित रूप से वैकेंसीज निकालते रहता है। तो आइए इस वीडियो में हम लोग खास करके इस SSC CHSL के बारे में जानेंगे, जो टेन प्लस टू लेवल पे होता है उसके बारे में देखेंगे।
तो सबसे पहले देखते हैं सी एच एस एल के बारे में। तो सी एच एस एल के अंतर्गत S S C C H S L यानी combined high secondary level exam होता है। ये टेन प्लस टू क्वालिफिकेशन पे एग्जाम होता है और इसके अंतर्गत L D C post J S L D C यानी लोअर डिवीजन क्लर्क आता है, जे एस ए का पोस्ट आता है, जे एस ए यानी जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट का, साथ ही साथ पी ए और एस ए, पी ए यानी पोस्टल असिस्टेंट और एस ए यानी सॉर्टिंग असिस्टेंट। इसके अंतर्गत हम लोग पोस्ट ऑफिस में जॉब पाते हैं। वहीं पे D E O data entry operator का जॉब यहाँ पे S S C C H S L के अंतर्गत आता है। ये इसके लिए क्वालिफिकेशन मात्र टेन प्लस टू है। साथ ही साथ इसका एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो इस फॉर्म को भरने के लिए जो प्रत्येक साल लगभग आते रहता है, हर साल आएगा। एसएससी का ये रेगुलर बेसिस पे एसएससी एक कैलेंडर जारी करके पहले ही बताया जाता है दो तीन माह पहले कि कब फॉर्म भरा जाएगा, कब एग्ज़ाम होगा, कब रिजल्ट आएगा। ये सारे नोटिफिकेशन एसएससी पहले से ही अपने एसएससी कैलेंडर के माध्यम से जारी कर देता है। तो एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो एसएससी सी एच एस एल का एप्लीकेशन फ़ी सौ रुपया होता है मात्र, जिसे हम ऑनलाइन पे कर सकते हैं या भीम यूपीआई नेट बैंकिंग से पे कर सकते हैं। ये फ़ी जनरल जनरल कैटेगरी के लिए है, वहीं पे एस सी एस टी के लिए छूट रहता है, जीरो रुपया रहता है। आगे देखते हैं सी एच एस एल में एग्जामिनेशन कैसे होता है, एग्जामिनेशन कितने एग्जाम होते हैं। तो सी एच एस एल की बात करें तो सी एच एस एल में तीन एग्ज़ाम होता है। पहला एग्ज़ाम टायर वन होता है जो सी बी टी होता है, computer based computer based exam होता है। और दूसरा एग्ज़ाम होता है डिस्क्रिप्टिव पेपर का जो पेन पेपर बेस्ड एग्ज़ाम होता है। और तीसरा टाइपिंग स्किल होता है, टाइपिंग भी इसमें चेक किया जाता है आपका। तो यही तीन पड़ाव से गुजरना पड़ता है सी एच एस एल के जॉब के लिए। वहीं पे बात करें कि इसमें S S C normalisation method भी अपनाता है। अगर मान लीजिए नॉर्मलाइजेशन मेथड का मतलब क्या हुआ, मान लीजिए आपका एग्ज़ाम हुआ और आपके एसएससी में फॉर्म भरा जाता है दो तीन लाख, बहुत ज़्यादा फॉर्म भरा जाता है, दो तीन लाख से ज़्यादा, बीस लाख, तीस लाख, चालीस लाख तक फॉर्म भरा जाता है। और अलग अलग शिफ्ट में एग्ज़ाम होते हैं। किस शिफ्ट में, किसी शिफ्ट में हार्ड क्वेश्चन आता है, किसी में सॉफ्ट रहता है, किसी में मीडियम रहता है, किसी में ईजी रहता है। इस तरह के अलग अलग फेजेज में एग्ज़ाम कंडक्ट कराने के चलते, अलग अलग डे में क्वेश्चन सेट करने के चलते ये सारे वेरिएशंस आते हैं, जिन्हें नॉर्मलाइजेशन करने के लिए एसएससी नॉर्मलाइजेशन मेथड लगाता है। आगे देखते हैं एसएससी के syllabus के बारे में। तो एसएससी का syllabus, SSC C H S L का syllabus, जिसमें पहले एग्ज़ाम के बारे में बात करें तो पहला एग्ज़ाम सौ सौ क्वेश्चंस का होता है, जिसमें एक क्वेश्चन दो नंबर का रहता है और निगेटिव भी रहता है वन फोर्थ का। तो एसएससी के syllabus में देखें तो पहले जब सी बी टी वन होता है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन, जब पहला एग्जामिनेशन होता है, जैसे कि हमने बताया कि सी एच एस एल तीन फेज का एग्ज़ाम है, तो पहले फेज में C B T based exam होगा और इसमें इंग्लिश के पच्चीस क्वेश्चंस, बेसिक इंग्लिश के पच्चीस क्वेश्चंस, जनरल इंटेलिजेंस यानी रीजनिंग के पच्चीस क्वेश्चन, मैथ के पच्चीस क्वेश्चन और जीके के पच्चीस क्वेश्चंस रहते हैं। टोटल मिलाकर के दो सौ नंबर का क्वेश्चन रहता है। फिर देखते हैं इंग्लिश के syllabus के बारे में बात करें तो मैंने यहाँ पे syllabus लिख रखा है, यहाँ पे आप लोग चाहे तो देख सकते हैं।
ये सारे syllabus यहाँ पे दिए गए हैं। जनरल अवेयरनेस। अब डिस्क्रिप्टिव की बात करें, दूसरा एग्ज़ाम डिस्क्रिप्टिव का होता है, यानी पे, पेन पेपर बेस्ड एग्ज़ाम होता है और ये सौ मार्क्स का होता है पेन पेपर बेस्ड एग्ज़ाम, जिसमें हमें लेटर और साथ ही साथ एक तो एक लेटर लिखना होगा, एक पैसेज लिखना होगा, यही दो होता है टायर टू में डिस्क्रिप्टिव जिसको बोला जाता है। उसके बाद आपका टाइपिंग टेस्ट आता है, जिसमें आपको L D C, J S A, L D C, J S A हो गया, एस ए, इस सब के लिए आपको टाइपिंग स्पीड चाहिए पैंतीस के स्पीड में और बाकी के लिए अस्सी के स्पीड में चाहिए। डी जैसे डी ई ओ हो गया, इसके लिए ज़्यादा स्पीड चाहिए होता है, एटी थाउजेंड की डिप्रेशन यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है, in one hour in per hour होना चाहिए। आगे देखते हैं सी एच एस एल के पे स्केल के बारे में। तो सी एच एस एल के अंतर्गत जैसे मैंने बताया, पहले तो एल डी सी आता है, जे एस ए आता है, जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट, तो इसका ये लेवल टू के एग्ज़ाम होते हैं, पे लेवल इनका लेवल टू रहता है। और इसका, इसके लिए हम यहाँ पे सैलरी भी लिखे हुए हैं, देखिए उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर के तिरसठ हज़ार दो सौ तक। वहीं पे पोस्टल असिस्टेंट का ज़्यादा रहता है, पच्चीस हज़ार से स्टार्टिंग होता है, इक्कीस हज़ार तक जाता है। फिर डी ई ओ का पच्चीस हज़ार पाँच सौ से स्टार्टिंग होता है, इक्कीस हज़ार तक जाता है। फिर वहीं पे data entry operator grade A का भी पच्चीस हज़ार पाँच सौ से स्टार्ट होता है, इक्यासी हज़ार तक जाता है। तो यहाँ पे हमने सारे पे लेवल लिखे हुए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। वहीं पे आप देख लेते हैं कि ssc का एज लिमिट क्या रहता है। ssc का फॉर्म भरने के लिए एज लिमिट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके लिए आप क्यों ना आप टेन पर अप्लाई करें या ग्रेजुएशन पर अप्लाई करें, आपका मिनिमम एज अट्ठारह साल होना चाहिए। जैसे हम एम टी एस का पोस्ट देखें तो एम टी एस को हम लोग टेन पे अप्लाई कर सकते हैं, टेंथ केवल टेंथ पास करने के बाद, लेकिन उसके लिए भी आपको अट्ठारह साल एज क्रॉस करके रहना चाहिए, अट्ठारह साल आपको एज मिनिमम रहना चाहिए और मैक्सिमम सत्ताईस साल रहना चाहिए जनरल कैंडिडेट के लिए। वहीं पे एस सी एस टी को पाँच साल का रिलैक्सेशन दिया जाता है, ओ बी सी को तीन साल का रिलैक्सेशन है। उसी तरह हमने यहाँ पे लिखा है पी डब्ल्यू डी का, पी डब्ल्यू डी का भी अलग-अलग रिलैक्सेशन दिया जाता है एज में, एक्स सर्विसमैन को भी रिलैक्सेशन दिया जाता है। तो ये सारे ssc के बारे में आज हमने बताया आपको। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। यही है ssc का सी एच एस एल के बारे में पूरी जानकारी, यही सब syllabus रहता है, इतना ही उसका ssc का पूरा प्रोसेस है, एज लिमिट भी यही है। तो अगर आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो ssc के नोटिफिकेशन, ssc का वेबसाइट पे जा कर के चेक करते रहिए और ssc का कोई भी नोटिफिकेशन जानने के लिए आप उड़ान नाम का एक एप्लीकेशन है उसे डाउनलोड कर सकते हैं और उसको उस पर आप लोग हमेशा ssc के नोटिफिकेशन को जान सकते हैं। ssc का कैलेंडर प्रत्येक वर्ष जारी होता है, उसे आप लोग को देखना है और उसी कैलेंडर के अनुसार आपको अपने prepration को करना है, स्टार्ट करना है। जैसे हमने syllabus आपको बता ही दिया, syllabus क्या क्या रहता है, तो उसी syllabus के अंतर्गत आपको पढ़ाई करना है। ssc का एग्ज़ाम जरूर निकलेगा। टाइपिंग पे थोड़ा ध्यान देना रहता है, टाइपिंग भी इम्पोर्टेंट है, इसलिए आप लोग थोड़ा अगर जो भी स्टूडेंट है जिनको prepration करना है तो टाइपिंग साथ साथ करते रहें। तो thank you friends, thank you.